नमस्कार दोस्तों, welcome to the level 10 studies. आज हम आपके साथ Assistant Commandant का पेपर जो 20 दिसंबर 2020 को हुआ है उसको मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। ठीक है, जिसे CAPF का भी एग्ज़ाम बोलते हैं। ऑलरेडी मैंने इसका जो फर्स्ट पार्ट था जिसमें मैंने 72 क्वेश्चन जो हैं वो उनके आंसर्स दिए हैं पार्ट फर्स्ट में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है और आपको उसके आंसर्स चेक करने हैं तो आप जाके पहले उस वीडियो को देख लीजिए जिसमें 72 तक के जो आंसर्स हैं वो दिए जा चुके हैं। ठीक है, आपको उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप आई बटन पर मिल जाएगा। यहाँ पर हम 72 से आगे के क्वेश्चंस जो हैं वो डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं the level 10 study पे तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस the bell icon, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो अपने फ्रेंड्स हैं जो भी एग्ज़ाम देकर आए हैं उनके साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी अपनी जो पेपर है उसके आंसर्स की जो है उसे चेक कर लें। और हम करंट अफेयर की वीडियोस भी डालते हैं हमारे चैनल पे, आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं डेली। और जो पेपर है आज का उसमें जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चंस आए हैं वो हमारी वीडियो में सारे कवर करवाए गए हैं। आप खुद जाके जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो में जाके चेक कर लीजिए। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ। अभी मैंने आपके साथ जो आंसर्स डिस्कस किए थे उसमें मैं गलती से एक्चुअली जो 64 क्वेश्चंस था उसका आंसर मैं आपको 280 लॉस बता के चली गई थी। एक्चुअली गलती से मेरे को ये इसका सही आंसर है डी, 720 का लॉस। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। 72 क्वेश्चंस के बाद कुछ क्वेश्चंस हमें भी नहीं मिले हैं क्योंकि इतना कम टाइम होता है। ठीक है, तो हमारी टीम भी नहीं ढूंढ पाई कुछ क्वेश्चंस। तो जैसे 73 क्वेश्चंस जो है वो अभी हमें नहीं मिला है। ठीक है, ये कैसे है तो इसे हम आपको आपके साथ जो है वो कमेंट बॉक्स में इसे डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, नहीं तो आपस में आप लोग भी बातें करते हैं तो आप लोग भी इसका आंसर्स जो है वो एक दूसरे को शेयर कर सकते हैं। ठीक है, मिलके करिए सब। ठीक है, तो 74 क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। तो 74 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, जिसका सही आंसर है 3। ये जो क्वेश्चन है वो क्रिकेट और जो फुटबॉल वाला क्वेश्चन था वो है। 75 क्वेश्चन की बात करें तो इसका सही आंसर है 5 ईयर्स। यहाँ पे ए और बी की जो एज से रिलेटेड जो क्वेश्चन था ये वो क्वेश्चन है। और जो मैं आपके साथ सेट डिस्कस कर रही हूँ आप याद रखना ये सेट डी है। ठीक है, कंफ्यूज मत होना, क्वेश्चंस आपको ढूंढने लग जाओ किसी और सेट से, तो ये मैं डी के अकॉर्डिंग है, इसलिए मैं आपको थोड़ी हिंट भी देती जा रही हूँ क्वेश्चन की। अगर आपका कोई और सेट है तो आपको इतना प्रॉब्लम ना हो। 76 क्वेश्चंस करते हैं हम। तो 76 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है हमारा ऑप्शन डी। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है वो है ग्रेविटी वाला क्वेश्चन है। ठीक है, acceleration is constant all throughout the free fall. 77 question की बात करें तो ये था two magnetic field line produced by the same source. इसका सही आंसर है option A, never intersect. 78 जो क्वेश्चन था वो था फ्लेमिंग रूल वाला जो क्वेश्चन था ना वो 78 था, जिसका सही आंसर है option B, Fleming's right hand rule gives direction of force on a current carrying conductor in a magnetic field.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो 79 है, ठीक है, ये साइंस के क्वेश्चन है सारे, ठीक है। 79 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी है, all the simple harmonic motion are necessarily periodic motion, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या था, मोशन वाला जो क्वेश्चन था ये वो है। 80 क्वेश्चन की बात करें तो 80 का जो सही आंसर है वो हमारा डी है, ठीक है। सॉरी 80 का जो सही आंसर है वो डॉपलर इफेक्ट ही है, ठीक है। ये मैं क्या, ठीक है, डॉपलर, यहाँ पे जो रडार वाला क्वेश्चन था उसका सही आंसर क्या है, डॉपलर इफेक्ट। 81 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है डी, ठीक है। There is a no cause effect relation implied in the third law. ये जो क्वेश्चन था इसमें ये पूछा गया था कि जो न्यूटन का जो थर्ड लॉ वाला क्वेश्चन था इसमें not correct पूछा गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। 81 के बाद अब हम आते हैं 82 क्वेश्चन पे। तो 82 क्वेश्चन जो है वो मैग्नीशियम के ऊपर था। तो 82 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए है कि जो मैग्नीशियम है वो यूज़ की जाती है जो फायर वर्क्स होते हैं to make a bright white light. 83 question जो था वो था which one of the following ingredients does not constitute plant, वो प्लांट को वो नहीं करते, ठीक है। तो 83 का जो सही आंसर है वो एक्चुअली अभी हमें मिला नहीं है, इसे मैं आपके साथ जो है वो कमेंट बॉक्स में हम डिस्कस कर लेंगे इसको, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस हैं जैसे 73 क्वेश्चन, 83 क्वेश्चन, ये हमें भी नहीं मिले। 84 क्वेश्चन पे आते हैं। 84 क्वेश्चन जो था वो था which one of the following statement about, ये एल्काइनिक वाला जो क्वेश्चन था ना, alkaline earth metal is not true. तो 84 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी है कि जो red colour of gemstone ruby is due to the element beryllium present in it, ठीक है। ये क्वेश्चन था, ऑप्शन डी इसका सही आंसर था, रेड कलर ऑफ जेमस्टोन वाला था, ठीक है। अब हम आते हैं 85 क्वेश्चन पे। 85 क्वेश्चन का सही आंसर जो है वो ऑप्शन डी है, नियॉन, ठीक है। जिसमें ये पूछा गया था कि which one of the following gases produce a red light when electricity flows through it, जब इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है, ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या निकला, नियॉन। 86 क्वेश्चन में पूछा गया कि which one of the following method can be use to remove permanent hardness of water. तो 86 का जो सही आंसर है वो सी है, लाइम ट्रीटमेंट के द्वारा जो है वह मतलब ये मेथड यूज़ किया जाता है remove permanent hardness of water. 87 question का जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी है। जो क्वेश्चन ये था कि which one of the following is not a component of photochemical smog, photochemical smog का कंपोनेंट कौन सा नहीं है, तो इसका सही आंसर है polyaromatic hydrocarbon, option C. 88 question पे आते हैं। 88 क्वेश्चन में जो क्वेश्चन था कि यूकैरियोटिक, ठीक है, क्रोमेशन is composed of, तो इसका सही आंसर जो है वह 88 का बी है, डीएनए एंड प्रोटीन। अब आते हैं हम 89 क्वेश्चन पे।
89 क्वेश्चन जो था वो था in which of the following phylum would you place an animal with a bilaterally symmetrical triploblastic body without a true internal cavity. तो इसका जो सही आंसर है 89 का वो बी था, ठीक है, जिसका सही आंसर है प्लेटी हेलमिन्थस, ठीक है, जो कि इसका सही आंसर है 89 का बी। अब आते हैं 90 क्वेश्चन पे। During respiration in human beings the actual place of gaseous exchange is. तो 90 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी है, ठीक है, एल्बोइली। 91 का जो क्वेश्चन था आपके वो हार्मोन वाला जो क्वेश्चन था, hormone which is secreted into blood and which control the rate of heart beat, जो हार्ट बीट की जो रेट जो है उसको जो कंट्रोल करता है, ये वाला क्वेश्चन जो था इसका सही आंसर था thyroxine, option B thyroxine. 92 question का जो सही आंसर है वो है एक्सॉन एंड नर्व सेल। ये क्वेश्चन ये था कि human being certain chemical which cross the synapse between nerve cells और रिलीज्ड फॉर्म, तो इसका सही आंसर था एक्सॉन ऑफ नर्व सेल। अब आते हैं 93 क्वेश्चन पे, which one of the following is the major function of platelets. Platelets का ये पूछा गया था, तो इसका सही आंसर है क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, ठीक है, यहाँ पे ये था कि मेजर फंक्शन क्या है प्लेटलेट्स का, तो क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। 93 का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। 94 का जो क्वेश्चन था वो था कि electron and a photon have same de Broglie wavelength, it implies that, ये जो क्वेश्चन था वो ब्रॉगली वेवलेंथ वाला क्वेश्चन था। 94 का जो सही आंसर है वो है लीनियर मोमेंटम, ऑप्शन ए। 95 जो क्वेश्चन है वो है oil and water do not mix because of the property के जो ऑयल और वाटर जो होते हैं वो कभी मिक्स नहीं होते आपस में, क्या प्रॉपर्टी होती है, सरफेस टेंशन, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है 95 का डी। 96 क्वेश्चन ये था कि triple point the substance coexist in, तो 96 का जो सही आंसर है वो डी है, ठीक है, ये तीनों ही लिक्विड फेज, सॉलिड फेज और वेपर फेज, ठीक है, ये triple point the substance coexist in तीनों फेज में, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 96 का ऑप्शन डी। Then आप क्वेश्चन आते हैं हम 97 पे। 97 में जो क्वेश्चन है पहला है वो लेटेंट हीट से रिलेटेड है, latent heat correspond to change in heat at constant. तो 97 का जो सही आंसर है वो टेम्परेचर ओनली है कि जो लेटेंट हीट जो होती है वो करस्पॉन्ड होती है to the change in heat at constant temperature only. Next question जो है वो 98 है, और 98 जो क्वेश्चन पूछा गया इसमें पहले तो not correct पूछा गया है। ये क्वेश्चन था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन था। 98 इसका सही आंसर है option C, at a frequency, ठीक है, और V is greater than V0 the kinetic energy of ejected electron does not change on increasing the frequency of incident light. याद रखना ये जो हमारा था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला जो क्वेश्चन था जिसमें not correct पूछा गया था, जिसका आंसर हो जाएगा 98 का सी।
Then 99 में जो क्वेश्चन था वो था which one of the following is the average atomic mass of chlorine atom. तो इसका जो सही आंसर है 99 का वो है डी, 37 वाला, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। Then हम क्वेश्चन पे आते हैं 100 क्वेश्चन पे, ठीक है। 100 क्वेश्चन जो है उसका सही आंसर जो है वो पूछा गया यहाँ पर, which of the one of the following is not a heterocyclic aromatic compounds, ठीक है। तो 100 का जो सही आंसर है वो है ट्रोपोलिन, याद रखना ट्रोपोलिन वाला जो आंसर है ये है tropolene, option A. Then 101 question पे आते हैं, which one of the following is are the most distinctive artefacts of the Harappan civilization. यहाँ पे ये हड़प्पन सिविलाइजेशन से क्वेश्चन था, ठीक है। तो 101 का जो सही आंसर है वो है बी। इसके जो फर्स्ट एंड टू जो है वो दोनों ही ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये पूछा गया था कि which of the following is the most distinctive artefact of the Harappan civilization. तो यहाँ पे जो स्टीटाइट सील थी, ठीक है, जो स्टोन होता है rubber stone, brick of a standardised ratio, यहाँ पे जो ब्रिक्स होती थी वो उनका एक स्टैंडर्डाइज्ड रेशियो था। अब आते हैं हम 102 क्वेश्चन में पूछा गया which one of the following is not listed in one of the 16 Mahajanapada in the pre Mauryan period. ये जो महाजनपद वाला जो क्वेश्चन था उसका सही आंसर था डी, कलिंगा, ठीक है, याद रखना ऑप्शन डी कलिंगा, क्योंकि कुरु, वत्स और गांधार तीनों थे। 103 का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी। यहाँ पे क्या पूछा गया है, which one of the following are prescribed as the duties of Vaishya according to the Dharmashastra. तो इनका काम क्या था, जो वैश्य थे वो क्या करते थे, वो ट्रेड करते थे, जबकि स्टडिंग the Vedas वो ब्राह्मण करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो 104 है, which one of the following statement is correct. 104 का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि जब Satavahana ruled over parts of western India and the Deccan, ठीक है। और सेकंड पॉइंट जो था वो था कि the Satavahana repaired and rebuilt Sudarshan lake. तो इसका ये आंसर गलत है, सेकंड नहीं होगा। इसका फर्स्ट है कि सातवाहन जो है वो वेस्टर्न इंडिया और डेक्कन में जो है वह रूल करते हैं। तो 104 का क्या आंसर हो जाएगा ए। Then हम क्वेश्चन आते हैं 105 पे। 105 जो है वो not correct पूछा गया फर्स्ट क्वेश्चन में, ये मतलब बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। In relation to the fundamental duties enshrined in the constitution of India which one of the following is not correct. तो 105 का जो सही आंसर था वो था इसका ऑप्शन डी, ठीक है। They may not be used for determining constitutionally by law, ठीक है, कोई मतलब लॉ नहीं है इसके लिए, ठीक है। They may not be used for determining constitutionality of law. 106 question की बात करें, जो क्वेश्चन था गवर्नर वाला जो क्वेश्चन था, governor of state may exercise discretionary power when, तो 106 का सही आंसर था ऑप्शन ए। इसके तीनों आंसर्स जो है वो ठीक है।
ठीक है, यहाँ पे यही बोला हुआ है he or she is not convinced by the advice of the council of minister, the constitution required him or her to act in his or her discretion in certain matters, he or she is appointed as the administrator of an adjoining union territory. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A 1 2 3। Next question जो है वो 107 है, जो क्वेश्चन था हमारा सोशलिज्म से रिलेटेड। तो 100 का सही आंसर है सी, सोशलिस्ट बिलीव that कि class division in society are a fact and therefore intermediable, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा हुआ है? नॉट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो 108 है। 108 में क्वेश्चन में जो है वो लिस्ट 1 और लिस्ट 2 से मैच करने के लिए ये क्वेश्चन था। तो 108 का जो सही आंसर था वो था फर्स्ट 4 3 2 1। ठीक है, that means एक बार हम यहाँ पे देख लें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लूरलिस्ट डेमोक्रेसी में क्या हो जाएगा? Capacity of group to ensure government responsiveness. B का क्या हो जाएगा? पीपल ऑफ डेमोक्रेसी का मतलब होता है social equality through common ownership and wealth. Development democracy, highest and harmonious development of individual capacity और illicit democracy, power is always exercised by a privileges of few. तो इसका सही आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? Option A. अब हम आते हैं 109 क्वेश्चन पे। 109 क्वेश्चन जो है वह central public sector undertaking is recognised as a mini Ratna, ये वाला क्वेश्चन था। तो 109 का जो सही आंसर है वो ये है option airport authority of India. 110 का जो सही आंसर है, 110 पे अगर हम जाएँ तो इसका सही आंसर है C, mean year of schooling. यहाँ पर हम बात करेंगे किसकी? मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग की। Which one of the following education development indicators in currently used by United Nation Development Programme to construct human development index? तो mean year of schooling. Next question की बात करना है 111 जो क्वेश्चन था वो एडम स्मिथ के द्वारा जो क्वेश्चन था, which one of the following was recognised as invisible hand by Adam Smith. तो 111 का सही आंसर था मार्केट और प्राइस मैकेनिज्म, ठीक है, इकोनॉमी से। 112 क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो डी है, सपोर्ट प्राइस। ठीक है, fixation of price level for wheat and rice by the commission for agriculture cost and price is an example of support price. Next question है mobile phone operators market in India is an example of. तो 113 का सही आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है, मोबाइल फोन्स ऑपरेटर मार्केट जो है वो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है यहाँ पर। Then question पे हम आते हैं 114 पे। 114 क्वेश्चन है which one of the following sector contribute in recent year to the deterioration of assets quality of commercial banks by way of non performing assets. तो इसका जो सही आंसर है 114 का वो है डी, इसके सारे ही ठीक है।
एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर और जो लास्ट था वो था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर। 114 का डी। 115 क्वेश्चन था distance between two successive crest और trough of sea waves is called as. तो 115 का जो सही आंसर है वो ए है, वेवलेंथ। 116 जो सही क्वेश्चन है कि which one of the following is not a Mediterranean country. Mediterranean country के बारे में बात की गई है तो नॉर्थ सूडान। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 117, Pahal is an initiative to transfer the subsidy to direct bank account of the beneficiary is related to. 117 का सही आंसर है ये LPG consumer के लिए थी पहल। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 118, which one of the following karst landform is the largest in size. जो कास्ट जो लैंडफॉर्म्स के बारे में जो क्वेश्चन था उसका सही आंसर है पॉलेजे। ठीक है, याद रखना, ठीक है, option A polje. Last question, last नहीं है, second last, Singapore is known as part of call because. 119 का जो सही आंसर है वो सी, नहीं 125 क्वेश्चन है इसके अंदर, ठीक है, ये सेकंड लास्ट नहीं है। 119 का जो आंसर है वो सी है। It is an on man sea route where ships use to anchor for refuelling, watering and taking food items. ठीक है, सिंगापुर को यहाँ पे कैसे यूज़ किया जाता है, पोर्ट ऑफ कॉल की तरह यूज़ किया जाता है। ठीक है, ये मेन सी रूट है जहाँ पर ships use anchor for refuelling, watering and taking food items. 120 question की बात करें, which one of the following statement with regard to censure motion is not correct. ठीक है, ये क्वेश्चन अभी हमें मिलानी है और हम थोड़े कंफर्म भी नहीं है इस क्वेश्चन का, मे भी हो सकता है इसका फर्स्ट आंसर हो, not sure. ठीक है, 121 का जो सही आंसर है वो डी है। ठीक है, यहाँ पे था कि not a correct feature of money bill, तो it can be refer to a joint committee to of the two house, इसका ये आंसर था। 122 की बात करें, यहाँ पर आइडिया ऑफ सोशल जस्टिस की बात की गई है, तो सोशल जस्टिस का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए 1 2 3, तीनों ही ठीक है इसमें। 123 जो क्वेश्चन था उसका सही आंसर जो है वह ऑप्शन बी है। ये क्वेश्चन था कि which one of the following statement about the attorney general of India is not correct, तो he or she enjoy rights of audience only in the Supreme Court and high courts in India. यहाँ पे not correct पूछा गया, ठीक है। Then 124 question का जो सही आंसर है वो है सी, 2 and 3। ठीक है, यहाँ पे जो क्वेश्चन था वो ये था which one of the following are correct in relation to the panchayat. ठीक है, तो स्टेट जो है वह devolve power to panchayat in preparation of plans for economic development and social justice के प्लान जो है वो पंचायत को ये पावर दी गई है। और सेकंड जो है वो पंचायत के पास ये पावर भी है कि वो इम्प्लीमेंट कर सकती है schemes economic development and social justice से रिलेटेड। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। अब 125 क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है आज का, और उसका सही आंसर है सी। यहाँ पे क्वेश्चन था कि which one of the following statement about the Bhakti movement in South India is not correct. ठीक है, तो यहाँ पे क्या था, Karaikal Ammaiyar was a डिवोटी ऑफ विष्णु, ठीक है। इसका ये सही आंसर था 125 का सी। इसके साथ जो है वो सारे क्वेश्चंस जो है वो सेट डी के, जो सेट डी के क्या समय 125 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। लेकिन जो हमने डिस्कस किया है वो सेट डी किया है। Assistant Commandant का जो पेपर हुआ था 20 दिसंबर 2020 का, उसकी सारी आंसर्स की हमने आपके साथ डिस्कस की है। ये दो पार्ट्स में आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, और इसे सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं इस चैनल पर, और लाइक भी कीजिए video. Thank you so much.